So guys, Priyanka loves beauty में आपका स्वागत है और मैं हूं प्रियंका। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं VLCC product के बारे में। VLCC product ये है गोल्ड bleach, ये है इंस्टा ग्लो गोल्ड bleach. जी हाँ गाइस, आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। सो गाइस, आप देख सकते हैं ये मैंने ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से। तो इसका नाम है VLCC natural science, ये कंपनी का नाम है। Then उसके बाद ये है इंस्टा ग्लो गोल्ड bleach, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है इंस्टा ग्लो गोल्ड bleach. Ji guys, and with pure gold glowing radiant fairness के लिए है गाइस। और गाइस इसमें with pre bleach cream and post bleach cream, इसमें आपको 3 टाइप्स मिलेंगे, मैं अभी आपको बताऊंगी। सो गाइस, आप देख सकते हैं इसकी 402 ग्राम इसकी नेट क्वांटिटी है। एंड पैक कंटेंट्स में अगर आप देखें तो प्री bleach क्रीम है 60 ग्राम, 220 ग्राम bleach क्रीम है एंड पाउडर एक्टिवेटर है 22 gram and post bleach pack है 22.5 ग्राम इक्वल टू 100 ग्राम्स। तो आप देख सकते हो। और इसकी जो लाइफ है वो हमें 2 इयर्स की मिलती है और इसका जो प्राइस है वह 430 रुपीज़ है। तो अगर आप पार्लर वगैरह चलाते हैं तो आप उसके लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप पर्सनली अपने लिए यूज़ करना चाहते हैं तो इसका छोटा पैक भी आता है, आप उसको भी ले सकते हैं। सो गाइस, आप देख रहे हैं कि ये बहुत ही अच्छा bleach है। सो गाइस, जैसे आप देख रहे हैं कि हमारी स्किन को ग्लोइंग बना देगा, रेडिएंट बना देगा और बहुत ही फ्लॉलेस बना देगा। सो गाइस, मैं आपको इसमें कुछ आपको वार्निंग्स पढ़ के बताऊंगी कि क्या क्या वार्निंग्स हैं इसकी, कि आपको अगर इरिटेशन होती है तो आपको इसको अप्लाई बिल्कुल नहीं करना है, आइज़ के अराउंड बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है, हॉट वाटर से बात करने के बाद यानी कि नहाने के बाद आपको इसको बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है क्योंकि आपके पोर्स ओपन होते हैं। सो गाइस, इसको मेटल बाउल में भी हमें निकाल के यूज़ नहीं करना है। और गाइस, हमें एक्टिवेटर मिला के कभी रखना नहीं है गाइस। Then इसके बाद bleach करने के बाद हमें 5 घंटे तक कोई भी सोप अपने फेस पे नहीं अप्लाई करना है। एंड गाइस, सनलाइट पे भी आपको नहीं जाना है। एंड then आपको बिल्कुल भी अगर इरिटेशन होती है तो इसको आप रिंस आउट कर सकते हैं। और इसमें ये भी लिखा है कि आपको माइल्ड सी, थोड़ी सी हल्की सी आपको इरिटेशन हो सकती है, तो ये नॉर्मल स्किन के लिए भी है कि उनको भी हल्की फुल्की होगी। तो आप देख सकते हैं मैंने इस बॉक्स को ओपन कर लिया है और मुझे इसमें एक बड़ा पैक मिला है एंड then 2 activator मिले हैं, तो आप देख सकते हैं। एंड then इसके बाद मुझे ये स्पैचुला मिला हुआ है और इसके बाद मुझे यहाँ पे मिला हुआ है एक ये प्लास्टिक का बोल बोल सकते हैं, बट ये रेक्टेंगुलर शेप में है। एंड इसके साथ मुझे एक छोटा स्पैचुला और मिला हुआ है और आप देख सकते हैं। और then इसके बाद हमें ये pre bleach pack and post bleach हमें ये पाउचेस में मिलते हैं। जैसे आप देख सकते हैं मैंने इसको अब पहले भी अप्लाई किया हुआ है। तो गाइस हमें 20 पैक इसके मिलते हैं पोस्ट bleach के, एंड प्री bleach के भी हमें 20 पैक्स ही मिलते हैं। जो प्री bleach है वो 3 ग्राम होता है, 20 पैक्स होते हैं। एंड then post bleach के भी 20 पैक्स होते हैं और उसमें 5 ग्राम होता है। सो आप देख सकते हैं मैंने इसको आपको पूरा ओपन करके दिखा दिया है गाइस, और किस तरीके से हमें यूज़ करना है ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगी। गाइस आप ये देख सकते हैं इसमें मुझे इतने सारे पाउचेस मिले हुए हैं। सो अब मैं आपको क्रीम को अप्लाई करना बताऊंगी, पहले मिक्सचर बनाना बताऊंगी कैसे हम मिक्सचर बना सकते हैं। सो गाइस ये आप देख सकते हैं क्रीम, इसकी पीची पीची सी क्रीम है, पीच कलर की है। और अभी मैं आपको दिखाऊंगी, ये आप देख सकते हैं कि पीच कलर की क्रीम है और काफ़ी अच्छा वर्क करती है। आपके जो जितने भी हेयर, फेशियल हेयर होते हैं उनको गोल्डन कर देती है और हमारे स्किन पे बहुत ही अच्छे से वर्क करती है। तो VLCC का पैक आप भी लेना चाहें तो ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा ब्रांड है ये और सभी को सूट भी करता है। सो गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने इसे यूज़ भी किया है, कई बार मैं यूज़ भी कर चुकी हूँ और मैं आज आप लोगों को यूज़ करके भी बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं एक प्लास्टिक बाउल ले लूँगी। एक्चुअली इसके साथ बहुत ही रेक्टेंगुलर शेप में था तो मैंने दूसरा लिया है। ये मेरा ओलिविया bleach का है। अगर आपने मेरी ओलिविया bleach की नहीं देखी है वीडियो तो आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे 2 चम्मच क्रीम लिया हुआ है और आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे 2 चम्मच क्रीम लिया हुआ है। एंड then इसके बाद हम एक्टिवेटर लेंगे। एक्टिवेटर हमें ज़्यादा नहीं डालना है। क्रीम अगर 2 चम्मच है तो हमारा जो 1 पिंच ही एक्टिवेटर होना चाहिए। एक्चुअली इसमें कोई वैसा नहीं दिया हुआ है कि हम नाप सके, और जबकि ओलिविया bleach में ऐसा था तो इसलिए मुझे वो बहुत अच्छा लगता था कि उसके साथ एक्टिवेटर स्पून भी था, और इसमें ऐसा कुछ नहीं है, बट हम फिर भी अपने अकॉर्डिंग डालेंगे। तो मैंने इसको अलग लिया हुआ है, आप देख सकते हैं गाइस, मैंने इसको थोड़ा सा अलग लिया हुआ है और मैं वेल तरीके से क्रीम मिक्स करूँगी।
और अगर मुझे ज़्यादा लगता है एक्टिवेटर की ज़्यादा है तो मैं इसको ईज़िली रिमूव कर दूँगी, थोड़ा सा हटा दूँगी एक्टिवेटर को। तो जितनी मात्रा में मुझे ज़रूरत होगी मैं उतना ही एक्टिवेटर इसमें डालूँगी। आप 2 स्पून में 1 पिंच ले सकते हैं। और हाँ गाइस, जब भी हम एक्टिवेटर यूज़ करें तो हमें अपने आई एरिया से दूर रखना है। गाइस, कभी भी एक्टिवेटर को अपने आई एरिया के पास ना रखें, किसी चिल्ड्रंस को ना दे, इसको बहुत ही अलग रखें। और थोड़ा सा ये एक्चुअली एक्टिवेटर है तो हमारे फेस के फेशियल हेयर्स को गोल्डन बनाता है, तो केमिकल्स तो है ही है, तो इस वजह से हमें बच्चों से दूर रखना है। तो हमें इसको क्रीम को बहुत ही अच्छे तरीके से, वेल तरीके से मिक्स करनी है ताकि जितने भी एक्टिवेटर के छोटे छोटे पार्ट्स हैं वो इसमें मिक्स हो जाए। तो बहुत अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे। एंड then guys, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात कि हम इसे ट्राई करेंगे, कैसे टेस्ट करेंगे कि हमारी स्किन पे सूट करता है या नहीं करता। आप कभी पार्लर जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, सबसे पहले आप टेस्ट करिए। तो आपको अपनी थोड़ा सा हैंड पे इसको लगा लेना है एंड 5 मिनट तक आपको वेट करना है। अगर आपको इरिटेशन होती है तो आपको इसको बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। और जैसे इसमें बताया है कि माइल्ड सा थोड़ा सा इरिटेशन होगा तो ये नॉर्मल है, बट आपको बहुत ज़्यादा होता है, रेडनेस हो जाती है, दाने आते हैं, तो इसको आपको बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। एंड then guys, मैंने इसको एक स्पंज की हेल्प से इसको रिमूव कर दिया और मुझे कोई भी जलन वगैरह नहीं हो रही। तो अब मैं आपको यूज़ करके दिखाती हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे प्री bleach लिया है, जैसा आपने देखा था वहाँ पे 3 इंग्रेडिएंट्स था। पहला था pre bleach, then cream and last में पोस्ट bleach. सो गाइस, ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है, ऐसा किसी भी और bleach में नहीं होता है। तो इससे हमें हाइड्रेशन भी मिल जाती है, हमारी स्किन प्रिपेयर भी हो जाती है। सो जैसा आप देख सकते हैं ये भी पीची पीची कलर का है और इसको अब हम अप्लाई करेंगे अपने पूरे फेस पे। गाइस, याद रखना है अपने आईज पार्ट को बिल्कुल भी टच नहीं करना है और उससे दूर रखना है। बाय the way, अगर आपके आईज पार्ट आईब्रो में लग जाता है तो आपको तुरंत एक स्पंज या फिर कोई वेट कपड़े से उसे ईज़िली रिमूव करना है, साफ कर देना है। इस चीज़ का खास ख्याल रखना है। सो गाइस, आप देख सकते हैं मैं इसको आई पार्ट पे बिल्कुल भी नहीं लगा रही हूँ, मैं इसको आई पार्ट से काफ़ी एरिया को छोड़ के लगा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपको भी अप्लाई करना है। bleach हम मंथ में एक बार कर सकते हैं। अगर आपको कहीं जाना है तभी आप bleach करिए, वरना मत करिए, अवॉइड करिए। जितना दूर रहेंगे उतना अच्छा होगा। और मैं इसको आपको रिज़ल्ट भी दिखाऊंगी, इसका क्या रिज़ल्ट आता है, मैं आपको इसका रिज़ल्ट भी आपको दिखाऊंगी, बिफोर एंड आफ्टर क्या रिज़ल्ट आएगा।
तो आप देख सकते हैं इसको हमें तब तक अपने फेस पे अप्लाई करना है जब तक ये हमारी स्किन पे अब्जॉर्ब नहीं हो जाएगा। इस बॉक्स के राइट साइड में फुल इंफॉर्मेशन दी गई है, आपको कैसे क्रीम अप्लाई करना है, सब कुछ है। आप देख सकते हैं मेरे फेशियल हेयर दिख रहे हैं अभी, ब्लैक ब्लैक से फेशियल हेयर है मेरे अभी। तो मैं अभी आपको पूरा प्रोसेस करके दिखाऊंगी और then उसके बाद आपको रिजल्ट दिखाऊंगी। सो मैंने जो क्रीम मिक्स की थी मैं उसको अप्लाई करूंगी। गाइस आपको जल्द से जल्दी इस क्रीम को अप्लाई करना है, रखना नहीं है। तो जैसे आपने देखा कि मैंने इसको ईज़िली बहुत ही जल्दी से इसको अप्लाई कर लिया है। जैसे ही वेल तरीके से मिक्स किया, प्री bleach किया एंड then उसके बाद मैं इसको क्रीम को अप्लाई कर रही हूँ। आप फिंगर की हेल्प से, स्पैचुला की हेल्प से या ब्रश की हेल्प से भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ब्रश की हेल्प से अप्लाई कर रही हूँ। और जैसे आप देख सकते हैं इसको अपने पूरे फेस पे लगाना है। जितने भी ये जो हमारा आईब्रो एरिया है इसको छोड़ना है, इससे थोड़ा दूरी बना के, एंड then जो हमारा आई एरिया है इनसे हमें हमेशा दूर रख के ही bleach करना चाहिए। सो जैसा आप देख सकते हैं मैंने इसको अप्लाई कर लिया है। और अगर आपकी बहुत ही सांवली स्किन है तो आप इसे 15-10 मिनट तक ही रखें, और अगर आपकी फेयर स्किन है तो आप 15 मिनट तक रख सकते हैं। Then guys मैंने इसको 15 मिनट बाद ईजिली रिमूव कर दिया है एंड रिमूव करने के बाद इसको मैंने रिमूव स्पंज की हेल्प से किया है। Then इसके बाद हम पोस्ट bleach अप्लाई करेंगे। तो पोस्ट bleach मैं अभी आपको इसको ओपन करके दिखाती हूँ कि ये किस तरीके की है। एक्चुअली ये जेल फॉर्म में है। जेल फॉर्म में जो भी क्रीम्स होती है वो हमारी स्किन को बहुत ही हाइड्रेट रखती हैं, मॉइस्चराइजिंग देती हैं और यह ऑयली स्किन वालों के लिए भी बेस्ट है। जैसे आप देख सकते हैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है, बहुत ही अच्छा लुक देती है, तो काफ़ी अच्छा है। ब्रांड भी काफ़ी अच्छा है, VLCC brand काफ़ी अच्छा है, बहुत ही अच्छे ट्रेंड में है। और आप देख सकते हैं इसको हमें ईज़िली अप्लाई करना है और हमें 5-6 मिनट तक इसे थोड़ा सा मसाज करना है और मसाज करने के बाद इसको ईज़िली जो है हमें एब्जॉर्ब कर लेना। आप देख सकते हैं जितने ज़्यादा मेरे हेयर्स दिख रहे थे अब उतने फेशियल हेयर मेरे नहीं दिख रहे हैं और मेरी स्किन काफ़ी ग्लोइंग लग रही है। मैंने कोई मेकअप नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, आपके सामने मैं रिज़ल्ट दिखा रही हूँ। काफ़ी बेस्ट रिज़ल्ट इसका आता है। और आप देख सकते हैं कि मेरे जो ये आईब्रो एरिया है एंड हेयर है, इनके बीच में थोड़ी सी जगह नहीं दिख रही थी, बट अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो फॉरहेड एरिया है काफ़ी बड़ा लगता है, ब्रॉड लगता है और काफ़ी ब्यूटीफुल सा आपके फेस पे ग्लो आ जाता है। सो I hope guys आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो पसंद आया हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा गाइस। बाय।